नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। हिमाचल प्रदेश में बड़ी जीत हासिल करने के बावजूद भी Congress के सामने आ रही है तमाम बड़ी समस्याएं। जहां एक तरफ Congress में है खींचातानी CM पद को लेकर, तो वहीं दूसरी तरफ Congress को सता रहा है डर अब विधायकों में फूट का, क्योंकि जिस तरीके से चीजें आज हिमाचल प्रदेश में देखी जा रही है। आपके लिए बता दें कि जिन दो राज्यों के चुनाव एक साथ हुए, चाहे फिर एक तरफ हिमाचल प्रदेश तो वहीं दूसरी तरफ गुजरात, जहां एक तरफ गुजरात में CM उम्मीदवार के नाम यानी कि CM के नाम पर मोहर लग चुकी है, डेट सामने आ चुकी है कि किस दिन जो है वो शपथ ग्रहण होने वाला है, तो वहीं दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश में अभी तक कश्मकश बनी हुई है। इसी पूरे मामले को लेकर आज 12 बजे विधायकों की बैठक जो है वो नवनिर्वाचित जो विधायक हैं उनकी बैठक हिमाचल प्रदेश में 12 बजे होने वाली है और इसके बाद 3 बजे बैठक होगी तमाम बड़े नेताओं की, जिसमें लिया जा सकता है CM के नाम को लेकर फैसला। आपके लिए बता दें कि जो बैठक होने वाली है हिमाचल प्रदेश में, इसमें प्रदेश प्रभारी भूपेंद्र हुड्डा और भूपेश बघेल भी बैठक में शामिल होंगे और उसके बाद मुख्यमंत्री के नाम पर मोहर लगाई जा सकती है। आपके लिए बता दें कि चर्चा में दो तीन नाम हिमाचल से लगातार सामने आ रहे हैं। एक है Congress की प्रदेश अध्यक्ष Pratibha Singh, और जो कि मुख्यमंत्री पद की दौड़ में सबसे ज्यादा आगे बताई जा रही हैं। और इसी के साथ अगर और भी लोगों की बात करें तो इसी के साथ तमाम ऐसे लोग हैं जो कि आपस में ही भिड़े हुए हैं, वो भी प्रबल दावेदारी पेश कर रहे हैं। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ Pratibha Singh है जो कि Congress की जानी मानी नेता हैं और एक बड़े मार्जिन से इस बार हिमाचल प्रदेश में जीती हैं, और इसी के साथ Pratibha Singh और सुखविंदर सिंह सुक्खा ही सबसे ज्यादा प्रबल दावेदार मांगे जा माने जा रहे हैं। आपके लिए बता दें कि Virbhadra Singh और सुक्खू सिंह का 36 का आंकड़ा है, वो आज भी सिंह परिवार और सुक्खू परिवार के बीच जारी है। इसके अलावा वीरभद्र सरकार में मंत्री रहे सुकेश अग्निहोत्री और सुधीर शर्मा भी दावेदार माने जा रहे हैं। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ ये दावेदारी को लेकर चीजें जो हैं वो सामने आ रही हैं, क्योंकि जहां एक तरफ प्रदेश अध्यक्ष Pratibha Singh जो हैं वो अपने आप को प्रबल दावेदार बता रही हैं और कह रही हैं कि हमने जो इस बार Congress ने ज्यादा सीटें जीती हैं वो इसीलिए जीती हैं क्यों, और इसी के साथ उन्होंने ये कारण बताया, उन्होंने कहा है कि आज भी हिमाचल के लोग जो हैं वो राजा वीरभद्र का सम्मान करते हैं और वो उनकी पत्नी है और इसीलिए उन्हें मुख्यमंत्री का चेहरा चुना जाना चाहिए। देखना अहम रहेगा कि Congress आखिरकार किसके नाम पर मोहर लगाती है, क्योंकि कश्मकश जो है वो लगातार Congress में जारी है।
हिमाचल प्रदेश चुनावों के लिए बेहद ये भी चीज़ कह सकते हैं कि शायद तमाम विधायकों ने और नेताओं ने आपस में दलबाजी की हो और सिर्फ और सिर्फ चुनावों पर ध्यान दिया हो, पर कांग्रेस के नेताओं में जिस तरीके से अभी तक एका नहीं है, जिस तरीके से अंतरकलह कई बार सामने आ चुकी है और इन्हीं तमाम चीज़ों को लेकर आज कांग्रेस के तमाम बड़े नेताओं को जो है वो फूट का डर सता रहा है, क्योंकि 40 सीटों पर बड़ी जीत हासिल करने के बावजूद भी कांग्रेस को अपने विधायकों को टूटने का डर है और ये डर जो है वो काफी ज्यादा सता रहा है। और जहां एक तरफ राजा वीरभद्र की पत्नी की भी बात की जाए तो उन्हें लेकर भी कांग्रेस को टेंशन सी नजर आ रही है कि अगर उन्हें मुख्यमंत्री का उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाता है तो वो अगर कांग्रेस से इस्तीफा देती हैं या कांग्रेस को छोड़ती हैं तो कांग्रेस की जो मंडी सीट है, जो कि लोकसभा की सीट है, वहां पर भी तमाम समस्याएं जो है वो कांग्रेस के सामने आ सकती हैं। और इसीलिए कांग्रेस ने तमाम बड़े नेताओं को भेजा है, क्योंकि लोकसभा सांसद हैं Virbhadra Singh की पत्नी Pratibha Singh. आपके लिए बता दें कि हालांकि प्रबल दावेदार के बावजूद Pratibha Singh के मुद्दे पर कुछ अड़चने हैं। मसलन विधायकों का जोर अगर किसी विधायक को जिम्मेदारी देने पर हुआ तो पार्टी के लिए चुनौती बढ़ेगी। इसके अलावा पार्टी के सामने एक असमंजस Pratibha Singh की लोकसभा सदस्यता भी है। वह मंडी सीट से सांसद हैं। अगर उन्हें CM बनाया जाता है तो उन्हें लोकसभा से इस्तीफा देना होगा। ऐसे में कांग्रेस के सामने एक बड़ा सवाल उस सीट को वापस पाने का रहेगा। उपचुनाव में सीट को खोने की भी आशंकाएं हैं। सामने ये जो चुनौती है इसीलिए सबसे ज्यादा बड़ी मानी जा रही है कि जहां एक तरफ जिस तरीके से तीन दशकों से हमेशा से जो रीति रिवाज चलता आ रहा है हिमाचल प्रदेश में कि एक सरकार जो है वो पुनः चुनकर नहीं आई है और कांग्रेस और BJP इसी तरीके से सत्ता परिवर्तन हर पांच साल बाद देखने के लिए मिला है और इस बार भी कांग्रेस जीत के बावजूद भी कश्मकश में नजर आ रही है और इसीलिए एक के बाद एक मीटिंग बुलाई जा रही है मुख्यमंत्री को चुनने के लिए, मुख्यमंत्री के नाम पर मोहर लगाने के लिए। खैर, इंतजार सभी को तीन बजे का रहेगा क्योंकि तमाम बड़े नेता जो हैं वो पहुंच रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर। और लास्ट में ये भी ऑप्शन रखा गया है कि आला कमान जो है वो भी मुख्यमंत्री के नाम पर मोहर लगा सकती है, यानी कि आज अगर मीटिंग में कोई फैसला नहीं होता है तो आला कमान पर ये जो चीजें हैं ये छोड़ी जाएंगी। आपके लिए बता दें कि हिमाचल प्रदेश चुनाव में कांग्रेस की जीत के साथ ही पार्टी अध्यक्ष Pratibha Singh मुख्यमंत्री की दौड़ में सबसे ज्यादा आगे बताई जा रही हैं और इसी के साथ पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू और मौजूदा विधानसभा में कांग्रेस विधायक दल के नेता मुकेश अग्निहोत्री भी इस दौड़ में बताए जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में जीत के बाद पार्टी के सामने एक बड़ी चुनौती CM चुनने को लेकर रहेगी। गुटबाजी से अछूती himachal congress नहीं है। भले चुनाव लड़ने के लिए तमाम नेता आपसी खींचतान भुलाकर एक हो गए हों, लेकिन चुनाव खत्म होते ही नतीजों से पहले बड़े नेताओं ने CM बनने की महत्वाकांक्षा फिर से उठने लगी है। पिछले दिनों पार्टी के एक शीर्ष नेतृत्व को लेकर मांग रखी गई थी और चुने गए विधायकों में से ही किसी को CM चुनने का अधिकार दिया गया था और ये लेटर जो है वो तब सामने आया जब Congress जो है वो विधानसभा में जीत चुकी है हिमाचल प्रदेश में। देखना अहम रहेगा क्योंकि हिमाचल में एक तरफ जीत तो हुई है Congress की, तो वहीं दूसरी तरफ Congress को हिमाचल की जीत नहीं पच रही है या फिर गुजरात में अपनी हार, और इसी के लिए तमाम नेताओं की जो बयानबाजी है वो भी सामने आ रही है और ईवीएम को भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार बताया जा रहा है। गुजरात में जिस तरीके से एक बुरी हार Congress की हुई है, वहां पर भी राजनीति करने की कोशिश की जा रही है और वहीं Congress को अपने विधायकों को लेकर हिमाचल में ये डर है कि कहीं BJP इन्हें तोड़कर फिर से एक बार हिमाचल प्रदेश में सत्ता में काबिज ना हो जाए, इसीलिए एक साथ विधायकों को रखना। और सूत्रों के हवाले से ये भी खबर आ रही है कि जब तक हिमाचल प्रदेश में CM के नाम पर मोहर Congress नहीं लगाती है तब तक विधायकों को कहीं शिफ्ट किया जा सकता है, जिसमें एक तरफ चंडीगढ़ का नाम सामने आ रहा है तो वहीं दूसरी तरफ राजस्थान भेजने की भी कवायद लगातार चल रही है। जिस तरीके से खबरें जो है वो सामने आ रही है, क्योंकि ये जो प्रबल दावेदारी को लेकर स्टैंप लगाना है, फैसला लेना है कि इस बार मुख्यमंत्री कौन रहने वाला है हिमाचल प्रदेश में। आपके लिए बता दें, अगर हिमाचल प्रदेश के चुनावों की बात करें तो कल देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दिल्ली, हिमाचल और गुजरात की जनता का धन्यवाद किया और इसी के साथ उन्होंने हिमाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की हार को लेकर भी जिक्र किया और उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश में सिर्फ एक प्रतिशत वोट की कमी से हारी है भारतीय जनता पार्टी, पर वहां का विकास हम केंद्र के द्वारा भी करेंगे। ये तमाम बातें जो हैं वो देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा की गई हैं और खुद अपनी ही उलझनों में उलझी हुई Congress जो है वो आज गुजरात में भारतीय जनता पार्टी की जीत को लेकर सवाल उठाती हुई नजर आ रही है और आज उन्हीं के सामने ये सवाल है कि आखिरकार हिमाचल प्रदेश में किसको बनाया जाएगा मुख्यमंत्री। क्या मुख्यमंत्री पर किसी के भी नाम पर मोहर लगने से टूटेगी Congress या फिर सरकार जो है वो लंबी चलाई जाएगी। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।